नमस्कार, PAEDIATRICS के एक नए टॉपिक में हम बात करेंगे नियोनेटोलॉजी में Hypoxic Ischemic Encephalopathy के बारे में। हम जानने की कोशिश करेंगे कि इसे कैसे एपगार स्कोर से इवेलुएट किया जा सकता है। इसके अलावा हम नियोनेटल सीजर्स के बारे में भी बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम HIE की प्रॉब्लम को। इस प्रॉब्लम के बारे में जब हम देखने का प्रयास करते हैं तो ये इस्चीमिया, हाइपोक्सिया और उसकी वजह से इंसेफेलोपैथी, ये कॉमन टर्म आपको याद रखना है। जैसा कि इस नाम से ही क्लियर हो जाता है, Hypoxic Ischemic Encephalopathy में तीनों ही चीजें होती हैं, इसीलिए मैंने तीनों टर्म को बोला। इसकी शुरुआत कैसे होती है? हाइपोक्सिया के साथ, जहां पर ब्लड की सप्लाई कम होने से इस्चेमिक चेंजेस आते हैं, shortage of blood flow to the brain, जिसके कारण ब्रेन डैमेज होने लगता है। इतना ही नहीं, इसके साथ मल्टी ऑर्गन फेल्योर के भी आ, या मल्टी ऑर्गन डिसफंक्शन के फीचर्स भी देखने को मिलते हैं। खास है ब्रेन, तो इसीलिए इसको कहा गया Hypoxic Ischemic Encephalopathy. इस दौरान होता क्या है, क्लिनिकल और लेबोरेटरी दोनों ही एविडेंसेस मिलेंगे। हम इसके बारे में बात करेंगे, अभी मैं ये एविडेंसेस बताऊंगा कैसे हम चेक करते हैं। इस दौरान acute sub acute brain injury होती है। कारण क्या है? एस्फिक्सिया। इसी वजह से हमने कहा हाइपोक्सिया, जिसके कारण इस्चीमिया हुआ, इस्चीमिया होने के कारण ब्रेन डैमेज हुआ। तो यहां primary causes of this condition are systemic hypoxia and और रिड्यूस्ड सेरेब्रल ब्लड फ्लो। तो आप समझ सकते हैं यहां पर सिस्टमिक हाइपोक्सिया के साथ यहां रिड्यूस्ड सेरेब्रल ब्लड फ्लो होगा। यह फीचर्स कैसे बच्चों में देखने को मिलता है, इस पर जब हम सोचने का प्रयास करते हैं तो यहां पर जो भी हमें क्लिनिकल न्यूरोपैथोलॉजिकल फाइंडिंग्स मिलेंगी, मैं इन सारी चीजों को बताऊंगा। क्लिनिकल क्या फीचर्स मिलेंगे, न्यूरोपैथोलॉजिकल क्या फाइंडिंग्स मिलेंगे, इन पर भी बात करेंगे। इस दौरान हम सीधे तौर पर कह सकते हैं इंसेफेलोपैथी हुई। क्यों हुआ? ये बच्चा तो फुल टर्म इन्फेंट है, तो ये देखा गया है कि उस बच्चे ने इंट्रापार्टम एस्फिक्सिया के कई सारे एपिसोड्स अपने इंट्रापार्टम लाइफ के दौरान उसने देखे, इस वजह से ये प्रॉब्लम हुई है। तो आप समझ सकते हैं कोई भी ऐसा फुल टर्म इन्फेंट जिसने इंट्रा इंट्रापार्टम एस्फिक्सिया की कंडीशन के साथ अपने सर्वाइव किया है, तो इसके कारण HIE की प्रॉब्लम डेवलप होती है। आप देख सकते हैं ये इंट्रापार्टम कंडीशन जिसमें नॉर्मल ब्लड फ्लो है, यहां पर डिक्रीज ब्लड फ्लो है। जब ब्लड फ्लो डिक्रीज होगा तो क्या होगा? ब्रेन के सेल्स को एडिक्वेट अमाउंट में न्यूट्रिएंट्स और ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं मिल पाएगी, जिसके कारण ब्रेन के सेल्स इस्केमिक स्टेट की वजह से यहां पर डैमेज हो जाते हैं। तो इसका क्या-क्या इफेक्ट्स मिलेंगे उसको हम देख सकते हैं। यहां पर न सिर्फ ब्रेन बल्कि मल्टी ऑर्गन डिसफंक्शंस भी देखा जाता है। तो ये बात पता होना चाहिए डिक्रीज्ड ब्लड फ्लो की वजह से ऐसा हुआ है। याद रखिएगा, कोई भी ऐसी इंजरी, कोई भी ऐसा इंसल्ट जिसने ब्रेन को ऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्लो कराने में दिक्कत पैदा किया हो, वो सारी कंडीशंस HIE डेवलप कर सकती हैं। इंजरी भी, इंसल्ट भी, कुछ भी ऐसा हुआ हो। अब सवाल ये उठता है कि इसको डायग्नोस कैसे किया जा सकता है। तो ये रिसर्च से पता चला कि कोई डायग्नोस्टिक टेस्ट नहीं है HIE के लिए, लेकिन ये बात ज़रूर है कि एबनॉर्मल फाइंडिंग न्यूरोलॉजिकल एग्जामिनेशन के दौरान अगर मिल रहे हैं आफ्टर बर्थ, तो ये सिंगल मोस्ट यूजफुल प्रेडिक्टर हैं कि ब्रेन का इंसल्ट हुआ था पेरीनेटल पीरियड के दौरान, जिसके कारण एबनॉर्मल न्यूरोलॉजिकल एग्जामिनेशन फाइंडिंग मिल रही है। इसके इसेंशियल क्राइटेरिया के रूप में आप देखेंगे इंसेफेलोपैथी के early onset of encephalopathy, multi system organ dysfunction जिसके बारे में मैं बता चुका था। इतना ही नहीं, कॉर्ड का पीएच सेवन से कम होगा, ये बात भी इस चीज को जस्टिफाई करने का काम करती है कि यहां पर ऑक्सीजन की कमी थी। यहां मेटाबॉलिक एसिडोसिस की क्राइटेरिया पूरी होती है। इसके कारण ऐसा पता चलता है कि कॉर्ड का जब पीएच देखा गया तो वो सेवन से कम था। इसके अलावा आप चाहें तो बेस की डेफिसिट भी इसके लिए क्राइटेरिया हो सकती है। यहां पर क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन क्या होगा, मैंने आपको बताया है कि यहां न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स अर्ली स्टेज में ही आने शुरू हो जाते हैं और यहां पर आ, हम तीन चीजों को चेक करते हैं, उसके आधार पर तीन स्टेज बनाते हैं। लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस, ये देख सकते हैं आप, बच्चा हाइपर अलर्ट है या लिथार्जिक है, स्टुपरस है, कोमा में है। मसल टोन को जब देखते हैं तो कैसा है इस आधार पर, और पोस्चर कैसा है उस आधार पर हम स्टेजेस देखने का प्रयास करते हैं। ये स्टेज वन है और सबसे बेकार स्टेज थ्री है। मसल टोन का रिलेशन मैंने आपको बताया था कि ब्रेन के ऑक्सीजनेशन से रिलेटेड है। ब्रेन को ऑक्सीजन की सप्लाई अच्छी होगी तो मसल टोन बेहतर होता है। अगर ब्रेन को ऑक्सीजन की सप्लाई बेकार होती है तो मसल टोन फ्लैसिड होते हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं, उन सारी चीजों को रिकॉल कर लेते हैं HIE से रिलेटेड पॉइंट्स को। यहां पर आप देखेंगे कई बार ऐसा होता है कि रिससिटेशन फेल हो जाता है। क्यों? क्योंकि टर्म चाइल्ड है, न्यूरोलॉजिकल फीचर्स आ रहे हैं और ऑलरेडी जन्म से पहले ही ब्रेन के कुछ पार्ट्स डैमेज हो गए हैं, इसके कारण ये चीजें देखने को मिलती हैं। कई बार इस तरीके का होता है कि न्यूरोलॉजिकल फीचर्स डेवलप हो जाते हैं, इसके बावजूद कि आप रिससिटेशन करते हैं। ऐसे बच्चों में एपगार स्कोर थ्री से कम मिलता है। एपगार स्कोर फाइव मिनट्स पर जब हम चेक करते हैं तो थ्री से कम मिलता है। दूसरी फाइंडिंग होती है फीटल ब्लड एसिडोसिस की। आप यहां पर देखेंगे एपगार स्कोर कम है, इसका मतलब ये गुड क्राइटेरिया नहीं है, बहुत ही गड़बड़ मामला है। फीटल ब्लड एसिडोसिस के बारे में, में भी हमने बताया था कि आप कॉर्ड का ब्लड और उसका पीएच आप देख लें तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये कॉर्ड के ब्लड की एसिडोसिस भी इस बारे में बता सकती है कि फीटल ब्लड ऑक्सीजनेशन अच्छी तरीके से नहीं हुआ था। इसके अलावा आप समझ सकते हैं कि एपगार स्कोर पर ज्यादा भरोसा भी नहीं कर सकते क्योंकि ये इंडिविजुअल ऑब्जर्वेशन है, ये सब्जेक्टिव क्राइटेरिया है, इसलिए कोई उसी बच्चे के लिए ज्यादा स्कोर देते हैं, कोई कम देते हैं, तो इसलिए इस पर बहुत ज्यादा रिलायबल नहीं हो सकते। हम ऑब्जेक्टिव क्राइटेरिया जैसे कॉर्ड के ब्लड का पीएच हम देख लें, इसके अलावा हम हाइपोक्सिया की सारे फीचर्स भी हम यहां पर देख सकते हैं इस आधार पर कि मल्टी ऑर्गन डिसफंक्शन के फीचर्स भी मिलेंगे। तो कई चीजें हैं जो यहां पर हमारी मदद करती हैं। मल्टी ऑर्गन डिसफंक्शन अपने आप में बताएगा कि ये हाइपोक्सिया से एसोसिएटेड कंडीशन है, तभी ऐसा हुआ होगा। तो मैंने आपको बताया कि यहां एपगार स्कोर ज्यादा रिलायबल नहीं है, कॉर्ड का पीएच देख लीजिए, हाइपोक्सिया की वजह से कुछ और सपोर्टिव आइडियाज मिलेंगे जैसे मल्टी ऑर्गन डिसफंक्शन। इसके अलावा न्यूरोलॉजिकल फीचर्स जो सबसे खास होते हैं वो भी यहां पर मिलने लगते हैं। जो न्यूरोलॉजिकल डिसफंक्शन के आइडियाज, साइन और सिम्टम्स जो मिलते हैं ये इसको सपोर्ट करते हैं कि कभी न कभी जन्म से पहले ब्रेन को इंसल्ट हुआ था, उसे ऑक्सीजन की सप्लाई कम हुई थी। इस दौरान सबसे कॉमन ऑर्गन है ब्रेन जो प्रभावित होता है, सेकंड मोस्ट कॉमन ऑर्गन है किडनी। तो इसलिए मैंने कहा मल्टी ऑर्गन डिसफंक्शन के फीचर्स यहां पर देखने को मिलते हैं। मैनेजमेंट का जब हम पार्ट पढ़ते हैं तो यहां पर थेरेपेटिक हाइपोथर्मिया देने की जरूरत पड़ती है। ऐसा क्यों? हाइपोथर्मिया कैसे ट्रीट करेगा उस चीज को हम यहां पर इस फ्लो चार्ट में देख सकते हैं। यहां हम थेरेपेटिक हाइपोथर्मिया की कंडीशन अप्लाई करते हैं। इस दौरान आप देखेंगे कि हाइपोपरफ्यूजन की वजह से ब्लड की सप्लाई बेहतर ना हो पाने के कारण हाइपोक्सिया हुआ, जिसके कारण इस्चेमिक चेंजेस हुए। यहां पर मैं आपको उसको डिटेल में नहीं ले जाऊंगा, बस मैं आपको सिर्फ कंक्लूजन बताना चाहता हूं कि अल्टीमेटली यहां पर हुआ क्या। एक्चुअल में यहां Hypoxic इस्केमिक चेंजेस के कारण एनारोबिक ग्लाइकोलिसिस स्टार्ट हो गया, जिसके अल्टीमेट रिजल्ट्स के रूप में आप देखेंगे फ्री रेडिकल्स का फॉर्मेशन होता है। ये फ्री रेडिकल के फॉर्मेशन जितने ही ज्यादा होंगे उतना ही ज्यादा ब्रेन के सेल्स डैमेज होंगे। हम हाइपोथर्मिया की कंडीशन प्रोवाइड करके इस तरीके के फ्री रेडिकल्स के प्रोडक्शन को स्लो डाउन करते हैं, जिसके कारण रेट ऑफ एपोप्टोसिस कम हो जाएगी। इस दौरान न्यूरोटॉक्सिन्स का प्रोडक्शन कम हो जाएगा हाइपोथर्मिया के कारण। इस दौरान जितने भी फ्री रेडिकल्स हैं, एनओ हैं, लैक्टेट्स हैं, ये सारे के सारे प्रोडक्ट प्रोड्यूस होने कम हो जाएंगे। ये सभी के सभी एक टॉक्सिक मटेरियल के तरीके से, या यूं कह लें कि ये इंजर्ड करते हैं ब्रेन के सेल्स को, तो ये पूरी की पूरी प्रोसेस स्लो डाउन कर देना है। इसके कारण हम इसका थेरेपेटिक बेनिफिट्स ले सकते हैं। याद रखिएगा, इस दौरान टेम्परेचर 33 डिग्री के आसपास रखनी है, क्योंकि जब टेम्परेचर कम रहेगा तो मोर्टेलिटी कम होगी और इस दौरान जो भी इम्पेयरमेंट है वो सारी चीज़ें आप, जो भी इम्पेयरमेंट होने वाले हैं न्यूरो डेवलपमेंटल इम्पेयरमेंट, उनको आप कम कर सकते हैं। और इस दौरान ये मेथड सिक्स आवर के भीतर ही अप्लाई किया जाना चाहिए और इस दौरान टेम्परेचर का पॉइंट 33.5 डिग्री सेल्सियस सेट कर देना चाहिए। तो ये एक अपने आप में अलग सी बात लगती है कि क्यों थेरेपेटिक हाइपोथर्मिया प्रोवाइड की गई, टेम्परेचर कितना रखा गया वो भी याद रखिएगा 33.5, कई बार बोला जाता है 33 टू 34, तो वो भी सही ऑप्शन है।